हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है electric work centre YouTube channel में। दोस्तों इस वीडियो में देखेंगे, जानेंगे Orpat कंपनी का ब्लो Room heater खराब हो गया है तो उसे कैसे बनाएं, कैसे ठीक करें, किस तरह से चेक करें कि इसके अंदर क्या खराब हुआ है। प्रॉपर तरह से ए टू जेड कंप्लीट इस वीडियो में दिखाया गया है, बताया गया है। अगर आप ये जानना चाहते हैं तो इस वीडियो को ए टू जेड कंप्लीट पूरा ध्यान से देखिए, सुनिए, समझिए। उसके बाद आपके मन में किसी भी तरह का डाउट, सवाल, सुझाव होता है तो नीचे कमेंट बॉक्स में जरूर लिखिए। तो जैसे कि हमारे पास यहाँ पे एक Orpat कंपनी का ब्लोअर Room heater है। Room heater और ब्लोअर से यानी ये गर्म हवा देता है हमारा, और ये ख़राब हो गया है, ये हमारा नहीं काम कर रहा है और ना ही ये गर्म हवा दे रहा है। तो सबसे पहले बैक साइड इसे पलट लेंगे, स्क्रू ड्राइवर लेंगे और यहाँ पे इसके अंदर छः स्क्रू है, छः स्क्रू को यहाँ पे खोलेंगे। सबसे पहले इसके बॉडी का जो स्क्रू है उसको रिमूव करेंगे। स्क्रू खोलने के बाद इसका कवर को हटा करके चेक करेंगे इसके अंदर क्या ख़राब हुआ है। तो चलिए यहाँ पे फटाफट छः स्क्रू है, छः स्क्रू को हम यहाँ पे खोल लिए। खोलने के बाद इस तरह से करेंगे, स्क्रू निकल जाएगा। उसके बाद इस कवर को इस तरह से यहाँ से हटा लेंगे। कुछ इस तरह से इसके अंदर दिखाई दे रहा है हमारा। यहाँ पे फैन सही है, जाम नहीं है हमारा किसी तरह से, और कोई भी वायर हमारा सब सही दिख रहा है, कहीं पे कोई जला हुआ नहीं दिख रहा है। इस तरह से थोड़ा इसको हम घुमा लेते हैं सबसे पहले इस तरह से। अब इसे चेक करने के लिए हम सबसे पहले यहाँ पे इसका टॉप ला लेते हैं, वायर हमें चेक करना होगा। तो यहाँ पे एक बोर्ड लेंगे और सीरीज टेस्ट लैंप लेंगे और यहाँ पे सीरीज टेस्ट लैंप से हर चीज़ को चेक करेंगे। यहाँ पे कोई वायर ना ही छोड़ा हुआ है और ना ही जला हुआ है। यहाँ पे बोर्ड लिए हैं। बोर्ड लेने के बाद यहाँ पे जो सीरीज टेस्ट लैंप ले रहे हैं, बहुत सारा वीडियो में हमने दिखाया हुआ है, इसी से हम ज़्यादातर टेस्टिंग करते हैं। यहाँ पे सबसे पहले चेक कर लेते हैं वायर। वायर हमारा बता रहा है, यहाँ पे न्यूट्रल बता रहा है, यानी वायर हमारा सही है। जो टॉप से इनपुट हुआ है वहाँ पे हम चेक कर लिए। उसके बाद थर्मोस्टेट, ये भी हमारा सही है। अब यहाँ पे हम चेक करेंगे एलिमेंट जो हीटिंग का है उसे चेक कर लेंगे। यहाँ पे दो वायर आया है, ये देखिए ये बता रहा है हमारा। उसके बाद हम न्यूट्रल से भी चेक कर लेते हैं दोनों पे। यहाँ पे न्यूट्रल पे इस पॉइंट पे एक लगा दिए और एक यहाँ दो है ना हमारा, इस दोनों पे चेक कर लेते हैं, हमारा सही है। यानी जो Heater का यानी कॉइल जो है एलिमेंट वो भी हमारा सही है। अब स्विच चेक करते हैं, फेस सही है नहीं बता रहा है। यहाँ पे ये लूपिंग है तो बता रहा है, इसमें नहीं बता रहा है, यानी स्विच से आउटपुट नहीं बता रहा है। तो हम एक बार स्विच को देख लेते हैं, ऑफ तो नहीं है। अगर ऑफ है तो ऑन कर लीजिए, नहीं तो नहीं बताएगा। तो यहाँ पे हम ऑन कर लिए पूरी तरह से। अब चेक करते हैं क्या करेंगे। सबसे पहले ये फेज हो गया, उसके बाद यहाँ पे चेक करते हैं, ये नहीं आउटपुट कर रहा है स्विच हमारा, और एलिमेंट हमारा बता रहा है कंटिन्यूटी सही है, यानी स्विच हमारा ख़राब है।
यहाँ पे सबसे पहले हम स्विच को खोलेंगे, निकालेंगे और आपको नया स्विच को भी चेक करके दिखाएंगे कि किस तरह से हमारा स्विच करेगा, कंटिन्यूटी बताएगा तो वो काम कर रहा है, सही है, और किस तरह से ख़राब है। वायर हटाने के समय आप एक फ़ोटो ले सकते हैं, अगर आप बिल्कुल नए हैं तो कहाँ पे कौन सा वायर Connection हुआ है। यहाँ पे हम चेक करेंगे अब हटाने के बाद जो फ़ैन है हमारा चल रहा है कि नहीं। तो सबसे पहले न्यूट्रल और देखते हैं फ़ैन हमारा चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे सीरीज में सिर्फ कंटिन्यूटी हम चेक कर सकते हैं एलिमेंट का, तो यहाँ पे एलिमेंट में कंटिन्यूटी हमारा प्रॉपर है, स्विच ही ख़राब है। तब स्विच को यहाँ पे हमें चेंज करना होगा, तो इसको पहले निकाल लेंगे। उसके बाद यहाँ पे दो स्क्रू है, दोनों स्क्रू को यहाँ पे हम खोल लेते हैं। स्क्रू खोलने के बाद स्विच को निकाल लेंगे और इस स्विच को आपको चेंज कर देना है। जहाँ पे स्पेयर पार्ट मिलता है, जहाँ Room heater या वाइंडिंग से रिलेटेड सामान, वहाँ पे आपको इस तरह के स्विच मिल जाएंगे। आप इसे चेंज कर दीजिए, सेम स्विच होना चाहिए। यहाँ पे हमारे पास दो स्विच है, सेम स्विच है पर थोड़ा सा चेंज है। चेंज क्या है, यहाँ पे इसका नब आप देख रहे हैं, कैप अलग से लग रहा है जिस तरह से पेडेस्टल फैन वगैरह में रहता है, लेकिन इसके अंदर लंबा है हमारा नब में पिन। तो यहाँ पे हमारे मार्केट में सेम स्विच नहीं मिला, कुछ चेंज मिला, सिर्फ नब का चेंज है, बाकी जो work है या जो पिन है, Connection पॉइंट है, वो सब एक जैसा है, सेम है। तो अगर नहीं मिलता है तो बहुत से जगह पे इस तरह से कंप्रोमाइज़ करके, कस्टमाइज करके काम करना होता है। जैसे यहाँ पे देखेंगे ना तो तीन पिन है ना एक साइड, सेम एक जैसा है। उसी तरह से इसके नीचे देखेंगे तो आपका दो पिन है, एक जैसा है, कोई चेंजिंग नहीं है, बस नर्व का चेंजिंग है। तो हम यहाँ पे यही लगाएंगे क्योंकि हमारे मार्केट में नहीं मिल रहा है। अगर आपके को मार्केट में मिल जाता है और आपको मिल रहा है तो आप सेम लगाइए, ठीक है। तो यहाँ पे चलिए हम लगाते हैं ऊपर तीन पॉइंट और नीचे दो पॉइंट रहेगा, सेम पहले जैसे था उसी तरह से हम यहाँ पे लगाएंगे। और उसके बाद जो स्क्रू है, स्क्रू को यहाँ पे कस लेंगे। तो चलिए दोनों स्क्रू को यहाँ पे हम कस लेते हैं। कसने के बाद इसका जो नब है उसको लगाते हैं और उसके बाद देखते हैं कि हमारा इसमें कोई प्रॉब्लम तो नहीं आ रहा है। तो यहाँ पे स्क्रू को प्रॉपर तरह से कसने के बाद नब लगाते हैं। यहाँ पे नब को हम लगा दिया, ऑन ऑफ करके देखें, ऑन ऑफ हो रहा है, पर यहाँ पे जो एरो है ना वो बिल्कुल उल्टा हो गया है। यानी जो एरो होता है ऑन ऑफ दिखाता है कि ये फ़ैन पे है, ये एक नंबर हीटिंग पे है, दो नंबर हीटिंग पे है या ऑफ पे है। तो यहाँ पे हमें स्विच को चेंज करना होगा। ऊपर तीन पॉइंट वाला था तो उसको नीचे या नीचे से ऊपर कर देंगे, बस Connection सेम करेंगे। अभी आपको हम दिखाते हैं। सबसे पहले स्क्रू को खोल लिए, यहाँ पे स्क्रू खोलने के बाद स्विच को अंदर से हम चेंज कर देते हैं, नीचे से ऊपर करते हैं, बिल्कुल पलट दिए ताकि नब हमारा सीधा डायरेक्शन में आ जाए। ऑफ के जगह पे ऑफ हमारा एरो रहेगा, ऑन के जगह पे फैन के जगह पे फैन रहेगा, हीटिंग के जगह पे हीटिंग रहेगा। और यहाँ पे स्क्रू को हम कस लेते हैं।
तो यहाँ पे दो स्क्रू है, दोनों स्क्रू को हम इस तरह से यहाँ पे कस लिया और फुल टाइट होना चाहिए। और उसके बाद लेंगे इसका कैप यानी नब, और इसे कैप भी कहा जाता है, नब भी कहा जाता है, और इसको यहाँ पे हम लगा देंगे। जैसे इसको ले लिए और यहाँ पे लगा दिए। अब ये सही डायरेक्शन हो गया। ऑफ है तो ऑफ, फ़ैन है तो फ़ैन, एक हीटिंग एक वो स्पीड में है यानी लो हाई, वो आपका सही लग गया। अब स्विच हमारा चेंज हो गया, तो यहाँ पे क्या करेंगे, एक पॉइंट था ना, वहाँ पे एक फेस हमारा इनपुट होगा और किसी एक नीचे वाले में से फेस इनपुट कर देंगे। उसके बाद यहाँ पे अब ऊपर से फ़ैन के लिए आउटपुट होगा, पहले नीचे से आउटपुट होता था, दो पिन था, तो अब यहाँ ऊपर से हमारा फ़ैन के लिए आउटपुट हो जाएगा। अब उसके बाद यहाँ पे दो जो एलिमेंट से वायर आ रहा है, पहले दोनों पॉइंट ऊपर हमारा था तो ऊपर लग रहा था, अब नीचे लगेगा, तो यहाँ पे हमारा टाई है, इस टाई को यहाँ पे हम क्या करते हैं, कट कर देते हैं और हटा देते हैं ताकि वायर जो है हमारा इजीली इस साइड आ जाए। जैसे यहाँ आ गया, अब ये थोड़ा लूज हो रहा है, Plier से इसे दबा देते हैं कि टाइट रहे, लूज रहेगा तो फिर वो स्पार्क होके गर्म होके जलेगा। फिर उसी तरह से इसको भी टाइट कर देंगे और यहाँ पे इसके अंदर हम लगा देंगे। लगाने के बाद अब यहाँ पे हम चेक भी कर लेंगे इसे। तो चलिए फिर हम बोर्ड लेंगे, यहाँ पे सीरीज टेस्ट लैंप लेंगे और यहाँ पे हम चेक कर लेंगे। यहाँ पे चेक करने के लिए सबसे पहले क्या करते हैं, बोर्ड के अंदर सीरीज टेस्ट लैंप का टॉप डालते हैं, यहाँ पे आपस में चेक करते हैं, सही है। यहाँ पे चेक कर रहे हैं, ये कंटिन्यूटी नहीं बताया, नहीं बताया। स्विच हमारा ऑफ है, यहाँ पे ऑन कर देते हैं। चलिए बिल्कुल हाई पे हम कर दिए, ऑन कर दिए। अब चेक करेंगे यहाँ पे फेस, ये देखिए कंटिन्यूटी बताया, कंटिन्यूटी बताया, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब यहाँ पे ये जो स्विच पुराना वाला था, चलिए इसे ऑन कर देते हैं और आपको चेक करके यहाँ पे दिखाते हैं कि देखिए इसका कंटिन्यूटी नहीं बता रहा है। कैसे, यहाँ रख दिए हम, ये देखिए नहीं बताया कंटिन्यूटी। यहाँ पे चेक करेंगे कंटिन्यूटी बताया, यहाँ पे कंटिन्यूटी नहीं बताया, इसमें बता रहा है। ये ख़राब है हमारा पुराना वाला। अब यहाँ पे हम चेक करेंगे ना टॉप में, तो यहाँ पे भी कंटिन्यूटी बताएगा, ख़राब अगर रहेगा तो उस समय नहीं बताता है। तो ये हो गया हमारा, यहाँ पे स्विच हम चेंज कर दिए हैं। अब चेंज कर दिए हैं, अब यहाँ पे इसे चलिए हम बंद करते हैं। सेम कवर को इसके अंदर डालते हैं, बस यहाँ पे ध्यान रहे वायर कोई फैन के अंदर जा कर के टकराना नहीं चाहिए या हीटिंग के पास टच नहीं होना चाहिए ताकि वो जले। और अच्छी तरह से कवर को लगाएंगे और लगाने के बाद इसको कस लेते हैं स्क्रू से, उसके बाद हम आपको चेक करके दिखलाते हैं। तो अच्छी तरह से इसके अंदर कवर को बैठाना होगा, किसी तरह से इधर उधर नहीं जाना चाहिए, एकदम सही जगह सही घाट पे जाएगा तो ये आसानी से बंद हो जाएगा। उसके बाद स्क्रू इसके अंदर डाल लेंगे। स्क्रू अंदर डालने के बाद यहाँ पे चलिए फटाफट हम कस लेते हैं, जो भी स्क्रू है हमारा यहाँ पे इस तरह से कस ले रहे हैं। फुल टाइट होना चाहिए, लूज किसी तरह से भी नहीं होना चाहिए। तो यहाँ पे स्क्रू को हम कस लिए। कसने के बाद अब चलिए हम इसको टेस्ट करेंगे। टेस्ट करने के लिए लेकर के चलते हैं, एक बोर्ड में हम लगाते हैं, जहाँ का Heater है उसी घर में आए हुए हैं, पावर बोर्ड में लगा दिए हैं। यहाँ पे ऑफ है हमारा स्विच, ऑन करेंगे तो फैन भी चलेगा, थोड़ा ध्यान दीजिएगा।
चलिए इसे ऑन करते हैं फ़ैन में, तो ये देखिए फ़ैन चल रहा है, कोई प्रॉब्लम नहीं है। अब चलिए क्या करते हैं, यहाँ पे एक पॉइंट और बढ़ाते हैं, तो ये हीटिंग स्टार्ट हो गया, ये लो वाला हो गया। और यहाँ पे कोई लाल या कुछ एलिमेंट आपको नहीं दिखाई देगा, हाई करते हैं क्योंकि अंदर से हवा आता है तो उसको मार करके ठंडा कर देता है। अगर हवा नहीं आएगा और एलिमेंट के अंदर लाइन चला जाएगा तो फिर ये ख़राब भी हो जाता है। तो यहाँ पे हमारा चल रहा है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। इस तरह से अगर आपको इस टाइप का, क्योंकि ज़्यादातर आपको इसी टाइप का इस समय ब्लोअर Heater मिल रहा है और पेट कंपनी बनाया हुआ है, बाकी और भी कंपनी सेम मॉडल बना रही है, सेम डिजाइनिंग, तो उसे repairing आप कर सकते हैं, उसे चेक कर सकते हैं उसके अंदर क्या ख़राब है। तो चलिए दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा तो लाइक और शेयर ज़रूर कीजिए।